हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो आज की एक और नई जॉब अपडेट के जानकारी के बारे में हम बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी बेरोजगार हो और कहीं रोजगार की तलाश कर रहे हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। यहाँ पर हमारे चैनल पर आपको रोजगार से संबंधित सभी वीडियो देखने के लिए मिलेंगी। सो गाइज, हम समय से पहले आपके पास तक अपडेट पहुँचाते रहें, इसलिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश महिला कल्याण विभाग में संविदा सीधी भर्ती निकली हुई है। आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। कैसे आपको यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करना है, आपको आज की इस वीडियो में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आपको आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या-क्या रखी गई है और किस जनपद से इस वैकेंसी, ये वैकेंसी निकाली गई है। और गाइज हम आपको बता दें, आप इसमें अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, आपकी इसमें परीक्षा नहीं होगी। और आप इसके लिए आवेदन कैसे करोगे, आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। सो गाइज चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं, हम रिक्तियों का विवरण देख लेते हैं कि रिक्तियों का विवरण किस प्रकार से है। यहाँ पर आप देख सकते हो पद का नाम, पद का नाम है आपका मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस का। और यहाँ पर विभाग की बात करते हैं तो विभाग है आपका महिला कल्याण विभाग। तो गाइज ये जो पोस्ट है आपकी, यह पोस्ट आपकी 11 अगस्त 2023 को पब्लिक हुई थी। ये जो वैकेंसी थी वह आपकी 11 अगस्त को निकली हुई थी। इसकी जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है वह आपकी 27 अगस्त 2023 है। इससे पहले आप इसके लिए अप्लाई आवेदन कर सकते हो। हम बात कर लेते हैं कि इसमें टोटल कितनी वैकेंसी हैं। तो इसमें टोटल आपकी दो वैकेंसी हैं, दो वैकेंसी हैं इसमें। और इसकी जो अनिवार्य योग्यता है, इसकी क्वालिफिकेशन जो है वो आपकी बिलो एसएससी, आपकी इंटरमीडिएट हो या आपके पास हाई स्कूल हो, इसके लिए आप अप्लाई आवेदन कर सकते हैं। रिक्ति की प्रकृति की बात करते हैं तो ये आपकी थर्ड पार्टी की जॉब है। और गाइज हम बात करते हैं यहाँ पर, इसमें आप मेल या फीमेल, आप इसमें पुरुष या महिला दोनों इसके लिए अप्लाई आवेदन कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर इसमें वेतन कितना रखा गया है। वेतन इसमें <clears throat> आपका दस हज़ार से नीचे रखा गया, आपका पचहत्तर सौ रुपये आपका इसमें वेतन होने वाला है। बात करते हैं यहाँ पर, हम देख लेते हैं कि ये किस राज्य से, किस स्टेट से ये आपकी वैकेंसी निकाली गई है। आपकी उत्तर प्रदेश के एटा जनपद से ये वैकेंसी आपकी निकाली गई है। आपकी जो पोस्ट है वह आपकी एटा में रहने वाली है, जनपद एटा में आपकी रहने वाली है। और गाइस हम बात करते हैं इसके लिए आपको अप्लाई आवेदन कैसे करना है। यहाँ पर आपको अप्लाई आवेदन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो ये पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से रिडायरेक्ट हो जाता है। आप जैसा देख सकते हो यहाँ से आपको लॉगिन और पासवर्ड मांगे गए हैं। अगर आपने कभी पहले उत्तर प्रदेश सेवा योजना में कभी रजिस्ट्रेशन किया है तो आप अपना यहाँ पर लॉगिन और आईडी डालकर यहाँ पर लॉगिन हो सकते हो, इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने पहले कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको सबसे पहले यहाँ फर्स्ट टाइम आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर आपने नहीं किया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो, हम उसके ऊपर वीडियो लाके आपको बता देंगे कि आपको उत्तर प्रदेश सेवा योजना पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना और आपको इस जॉब के लिए कैसे अप्लाई करना है। आई होप कि ये वीडियो हमारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना।